नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल टूफएक्ट इचिम आपका स्वागत है आज कहा हमारा विशा है होमेपेथिक मेडसीन मॉमोडिका बालसैमिना के सिम्टम मॉमोडिका बालसैमिना उसनी का प्रयोग कई प्रकार के रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है जो इस प्रकार है जैसे पेट में मरूर होना पेट का दर्द पाचन सहस्तान में दर्द इस्तरियों के माशिक धर्म के समय में अधिक मात्रा में श्राव होना पेट में हवा भर जाना जथा जलोदा रोग मौमोर्डी का बलसेमन आउद्धी नमिखित लक्षनों के रोगियों के रोग को ठीक करने में उप्योगी है जैसे सीर से समधित लक्षन रोगी के सीर में चक्कर आने लगता है रोगी के सीर में चक्कर आता है सीर के अंद्रोनी भाग में हलकापर मशूस होता है आखों के सामने जुदलापर मशूस होता है इस पिकार के लक्षनों से पिरी द्रोगी के रोग को ठीक करने के लिए रोगी के पेट मरोर होने के साथ ही दर्द होता है, तथा पेट में गरगराथ होती है, पीछ में दर्द होता है, और इस दर्द का असर पीछ से सुरू होकर पेच के उपर तक फैल जाता है, इस परकार के लक्षों से पीरित रोगी के रोग को ठीक करने के लिए महमोड़ी का इस्तिरी रोग समझे लक्षन, रोगी इस्तिरी को मासिक धर्म के समय में अधिक स्राव होने के साथ दर्द भी हो रहा हो। बच्चे को जम दने के समय में जिस प्रकार का दर्द होता है उस प्रकार उस प्रकार दर्द हो रहा हो। और इसके तुरंत बाद अधिमात्रा में योनी सुखुन का सुराव हो रहा हो। दर्द कमर के निचले भाग से सुरू होकर गोनिगा के आगे भाग तक फैलता हो। इस प्रकार के लक्षरों में से इसी कोई भी लक्षन कि इसी इस्तिरी नरोगी को हो गया हो। उसके रोग कोठी करने के लिए महमोडी का बारसामिना और जिकर सेवन करना चाहिए। शंबंद, रिलेशन, आते पीली पर गई हो। पत्ले पदात से भरा हो। तो ऐसे रोग कोठी करने के लिए महमोडी का जथा नहीं कि परियोग करते हैं। Library को नहीं से परिय ज्रोगी को प्धिकर करने की लिए महमोडी का बारसामिना और जिख dubh कहते हैं। आता महमोडी का था कैरेंट्य आँज औरहिए कुछ स्कुनों की तुलना आप महमोडी का बारसामिना और जिसरे कर सकते हैं। इलाटेडियम। और यह कुछ गुणों की तुर्णा महमवडिका बारसयमिन वदि से अब कर सकते हैं। मात्रा महमवडिका बारसयमिन वदि के मुलार कर परियोग रोक रख्षनों के ठीक करने के लिए करना चाहिए। जल जाने या हाथों की चबरी फट जाने पर महमवड़ी का वार्समीन अर्दिक अपयोग मालिश और पुर्टिस की रूप में भी करना चाहिए अपने आगे दे वीडियो में विश्मात्पूर्बिशेपर अपने जानकारियों के शाथ अगसाने प्रसूत होंगे धन्यवाद